Hello friends, Java language सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं हमारा लेक्चर 26, जिसमें हम पढ़ेंगे difference between abstract class and interface in Java. तो सबसे पहले हम समझते हैं, इससे पिछले वीडियोस में अगर आपने देखे हैं तो इंटरफेस भी हमने डिस्कस किया है और Abstract class भी डिस्कस किया है। यदि आपने इससे पहले इन वीडियोस को नहीं देखा है तो मेरा सजेशन है कि पहले आप इन दोनों वीडियोस को देख लीजिए। आज हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि ऑडियंस को ये पता है कि इंटरफेस क्या होता है और Abstract class क्या होती है, इनके बीच में अंतर क्या है। कई बार इंटरव्यू में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम इस स्लाइड में देख रहे हैं एक इंटरफेस बना हुआ है और एक क्लास बनी हुई है। अब अगर मान लीजिए मैं क्लास बनाता हूं और बनाते वक्त एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड लिख देता हूं इस तरह से, तो ये क्लास कहलाती है Abstract class. जबकि इंटरफेस बनाने के लिए मुझे इंटरफेस कीवर्ड का इस्तेमाल करना होता है। तो क्लास एक क्लास है जबकि इंटरफेस क्लास नहीं है। Abstract class can have any access modifiers for members, यानी क्लास के अंदर जैसे हम मेंबर वेरिएबल्स और फंक्शंस बनाते हैं, Abstract class में भी ठीक वैसे ही बनाएंगे। Abstract class में भी कोई भी वेरिएबल या फंक्शन किसी भी एक्सेस स्पेसिफायर से स्पेसिफाई किया जा सकता है, यानी प्राइवेट हो सकता है, प्रोटेक्टेड हो सकता है, पब्लिक हो सकता है, या पैकेज लेवल का, यानी जिसको हम डिफॉल्ट भी कहते हैं, वो हो सकता है। लेकिन इंटरफेस के अंदर सारे मेंबर्स बाय डिफॉल्ट पब्लिक ही होते हैं, यानी उनका कोई एक्सेस स्पेसिफायर दूसरा हम लिख भी नहीं सकते। दूसरी बात यह कि इंटरफेस में आपको पब्लिक कीवर्ड लिखना नहीं पड़ता, बाय डिफॉल्ट ही सारे मेंबर्स पब्लिक माने जाते हैं। तो ये हुआ एक डिफरेंस दोनों के बीच में। अब देखते हैं दूसरा डिफरेंस। Abstract class may or may not contain abstract method. अब जो Abstract class है उसके अंदर, जैसे ये Abstract class है, इसके अंदर जरूरी नहीं है कि एब्स्ट्रैक्ट मेथड भी बनाया जाए। हो सकता है कि इसके अंदर सारे के सारे फंक्शन वेल डिफाइंड हो, लेकिन चाहें तो इसमें एब्स्ट्रैक्ट मेथड भी बना सकते हैं। यह भी हो सकता है क्लास के अंदर कुछ फंक्शंस एब्स्ट्रैक्ट मेथड हो, यानी जिनकी कोई डेफिनेशन नहीं होती उस क्लास के रिस्पेक्ट में, और साथ ही साथ कुछ फंक्शन ऐसे भी हों जिनकी डेफिनेशन हो, यानी मिक्सचर हो सकता है। लेकिन इंटरफेस के अंदर सारे के सारे फंक्शन बाय डिफॉल्ट ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, यानी इसमें तो कोई चॉइस ही नहीं है। हर फंक्शन जो इंटरफेस के अंदर होगा उसकी डेफिनेशन कभी भी इंटरफेस के अंदर नहीं होगी और आपको कभी भी इसके लिए एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड नहीं लिखना पड़ेगा, ये बाय डिफॉल्ट ही एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। अब देखते हैं तीसरा अंतर, Abstract class can have static और नॉन स्टैटिक मेंबर्स। देखिए Abstract class के अंदर जो वेरिएबल्स हम बनाते हैं या फंक्शन हम बनाते हैं वो चाहे तो स्टैटिक बनाएं या नॉन स्टैटिक बनाएं, ये हमारी चॉइस है। लेकिन इंटरफेस के अंदर जितने भी वेरिएबल हम बनाएंगे वो सारे बाय डिफॉल्ट ही स्टैटिक होते हैं और फंक्शन कोई भी स्टैटिक नहीं होता। यानी जित अच्छा, इसके लिए भी हम स्टैटिक कीवर्ड लिखने की जरूरत नहीं है, फंक्शन को तो स्टैटिक बना ही नहीं सकते, function by default non static ही होते हैं। यानी जो फंक्शंस होते हैं वो एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, पब्लिक होते हैं और नॉन स्टैटिक होते हैं, जबकि जो वेरिएबल्स बनते हैं वो स्टैटिक ही होते हैं, उसके लिए आपको स्टैटिक लिखने की भी जरूरत नहीं है। तो interface can have only static member variables. अगला डिफरेंस है कि Abstract class में किसी वेरिएबल को हम फाइनल बना भी सकते हैं और ना भी बनाना चाहें तो ना बनाएं, लेकिन इंटरफेस के अंदर हर वेरिएबल फाइनल होता है, यानी एक बार जो उसमें वैल्यू इनिशियलाइज हो गई उसके बाद वो कभी भी चेंज नहीं हो सकती। तो बाय डिफॉल्ट ही सारे वेरिएबल्स फाइनल होते हैं इंटरफेस में। अगला डिफरेंस है इंटरफेस में कंस्ट्रक्टर नहीं होता, यानी हमने नहीं बनाया तो कंपाइलर बना देगा, ऐसा भी नहीं होता। इंटरफेस में कंस्ट्रक्टर होता ही नहीं है, जबकि Abstract class क्योंकि एक क्लास है उसका उसके अंदर कंस्ट्रक्टर होता है, हम भी बना सकते हैं और हम नहीं भी बनाएंगे तो कंपाइलर तो बनाएगा ही बनाएगा। तो ये सारे डिफरेंसेस हैं इंटरफेस और Abstract class में। कॉमन बात दोनों में ये है, इनमें कंपैरिजन हम कर क्यों रहे, क्योंकि दोनों का ही ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। तो आपको इंटरफेस भी आपने इंटरफेस के लेक्चर में पढ़ा था, Abstract class भी पढ़ा है, दोनों आपको अच्छे से क्लियर है, दोनों के बीच में इंटरफेसेस भी आपको क्लियर होंगे, लेकिन एक बार पॉइंट वाइज हमने यहाँ पर क्लियर कर लिया। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करिए, और यदि आपको ऐसा लगता है कि इस तरह के वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के साथ साथ इस चैनल को SUBSCRIBE भी करिए, और चैनल को SUBSCRIBE करने से जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करता हूं तो वहां पे आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है।
आप देखें नीचे वीडियो के नीचे SUBSCRIBE की बटन है, उसके ठीक ऊपर चैनल का नाम लिखा हुआ है, जिस पे क्लिक करके आप चैनल के होम पेज पे जा सकते हैं, जहां पर आपको सारे वीडियोस की लिस्ट मिल जाएगी जो भी इस चैनल पे मैंने रखे हुए हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ Java की कंप्लीट सीरीज बनाई जा रही है, जहां पर थ्योरी पूरी कवर की जाएगी। तो चैप्टर वाइज है, तो अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरा सजेशन है कि आप शुरुआत से सारे वीडियोस देखें। इसके अलावा यदि आपको लगता है कि मेरे और भी दूसरे चैनल्स में आप इंटरेस्टेड हैं, दूसरे सब्जेक्ट्स भी पढ़ना चाहते हैं, जैसे C, C plus plus, P H P, data structure और भी दूसरे, इन सब की जानकारी, इन सब के लिए अलग-अलग जो यूट्यूब चैनल्स हैं उनके लिंक की जानकारी आपको मेरी वेबसाइट पे मिलेगी, mysirg डॉट कॉम। आप इसको विजिट कर सकते हैं। आप इसी वीडियो के बारे में जो भी कहना चाहते हैं वो कमेंट के जरिए वीडियो के नीचे लिख सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको लगता है कि ये आपके लिए बहुत यूजफुल था और भी दूसरे लोगों को इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा, कारण पहला तो ये हिंदी में है, दूसरा ये सिस्टमेटिक चैप्टर वाइज दिए हुए हैं, तो अगर आपको लगता है ऐसा कि ये दूसरे को भी फ़ायदा देगा तो आप फेसबुक वॉल पे, अपने फेसबुक पेज पे इसको ज़रूर Share करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। Thank you.